हेलो दोस्तों, कैसा आप सभी लोग? तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में। तो फाइनली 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 आज से स्टार्ट करें हम अपने b pharmacy 3rd semester को। तो सबसे पहले तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है b pharmacy 3rd semester में। तो देखा जाए तो अब आप लोग जो है ऑफिशियली सीनियर हो चुके हो, यानी कि देखो फर्स्ट सेमेस्टर में आप थे, देन सेकंड में आए थे, लेकिन आपका कोई जूनियर नहीं था। लेकिन अब जब आप 3rd semester में आ चुके हो तो आपके बहुत सारे छोटे भाई बहन, नहीं मानो कोई बात नहीं, लेकिन आपके फर्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चे आ चुके होंगे। तो बहुत से हमारे भी स्टूडेंट्स हैं जो मतलब जिन्होंने सेकंड सेमेस्टर हमारे Carewell Pharma से पढ़ा है। तो भाई आप लोग को क्या करना है, थोड़ा बहुत बताना कि आपको कैसा लगा, क्या फीडबैक, क्या कुछ सुधार करना चाहिए जो आपको 3rd semester मिले। ये तो पता है कि भाई लेट हो गया था इस बार, आपको एंड टाइम तक कुछ कुछ यूनिट मिली थी, लेकिन अब ट्राई करेंगे कि जो आपका 3rd semester होगा ना वो बिल्कुल ही टाइम से आपको मिल जाए। तो क्या Carewell Pharma ने आपको हेल्प की थी या नहीं की थी, कुछ भी आप बोलना चाहो भाई हमारे लिए तो कमेंट करके बोल सकते हो, जिससे जो नए बच्चे आएंगे उनको एक आइडिया लगेगा कि Carewell Pharma से पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए। बाकी अगर आपका सेकंड सेमेस्टर अच्छा गया हो तो भाई एक लाइक तो इस वीडियो के लिए बनता है। बाकी चलिए अब हम बात करें अगर अपने b pharmacy 3rd semester के बारे में, तो यहाँ हम बात करेंगे पूरे सिलेबस के बारे में, और देन हम बात करेंगे कि भाई एक तो हमारा सेकंड सेमेस्टर से इजी है कि हार्ड है, और हमारे प्लान्स क्या हैं, यानी कि इस बार हम कुछ नया भी आप लोगों के लिए लेके आने वाले हैं, कैसे क्या होगा। और कुछ प्रॉब्लम हुई थी pdf को लेके, भाई आप लोग को मिल नहीं रही थी, अपलोड कर दी है वेबसाइट पर फिर भी नहीं मिल रही थी, तो इन सब के बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे कि क्या नया प्लान्स हम लेके आ रहे हैं और कुछ टिप्स आपके लिए कि भाई आपको कैसे क्या इस सेमेस्टर में स्टडी करनी है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे डायरेक्टली बात करते हैं। तो सिंपल अगर देखा जाए तो जो भी हमारा सिलेबस है वो अकॉर्डिंग टू पीसीआई है, यानी कि अगर आपकी यूनिवर्सिटी पीसीआई को फॉलो करती है तो सारा सिलेबस आपको मैच करेगा। देखो फर्क इतना हो सकता है कई केस में कि कई बार क्या होता है ना, जैसे एक आध सब्जेक्ट हमारे आगे पीछे हो जाते हैं, पीसीआई के अकॉर्डिंग है, लेकिन कई जगह देखा गया है कि 3rd semester में किसी किसी का पैथो आता है जो हमने सेकंड सेमेस्टर में किया था। तो अगर आप लोग में ऐसा कुछ हो तो आप सब्जेक्ट वाइज जो है वहाँ पे स्टडी कर सकते हो, आपको उसके अकॉर्डिंग भी प्लेलिस्ट मिल जाएंगे। तो हम सिंपल अगर बात करें अपने 3rd semester के बारे में तो इसमें टोटल हमारे 4 सब्जेक्ट हैं। एक सब्जेक्ट है इसके बारे में बात करेंगे तो पहला हमारा आता है Pharmaceutical Organic Chemistry सेकंड। अब ये जो हमारा पीओसी सेकंड है ना, ये सिंपल समझो कि जो हमारा मतलब सेकंड सेमेस्टर में पीओसी 1 था जो हमने स्टडी किया था ना, उसका एक बड़ा भाई यहाँ पे आ जाता है। अब क्या है इसके बारे में आगे हम छोटा छोटा इंट्रो भी इसका जानने वाले हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे। देन इसका जो हमारा सब्जेक्ट कोड है वो रहेगा B P three zero one T. Then second हमारा इसमें सब्जेक्ट आता है Physical Pharmaceutics वर्ड्स, इसको शॉर्ट में हम पी पी वन भी बोलेंगे, और इसका सब्जेक्ट कोड हमारा आता है B P three zero two T. तो वैसे कहने के लिए हमारा एक ये नया सब्जेक्ट है, लेकिन देखा जाए तो जो हमने फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ी थी ना, तो उसी का एक बड़ा भाई आप इसको मान सकते हो। देन हमारे यहाँ पे थर्ड सब्जेक्ट आता है Pharmaceutical Microbiology. ये एकदम नया नवेला और बहुत ही मजेदार सब्जेक्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि फ्यूचरिस्टिक सब्जेक्ट है, आपके बहुत काम आएगा आगे। फिर हमारा आता है Pharmaceutical Engineering. तो भाई जिन लोगों की इच्छा थी कि वो बीटेक में जाना चाहते थे, मैथ में नहीं जा पाए थे, आप अपना थोड़ा बहुत मन यहाँ पे पूरा कर लेना, क्योंकि यहाँ इंजीनियरिंग में आपको उन्हीं सब मशीन्स वगैरह कैसे क्या काम करते हैं, उनके प्रिंसिपल क्या, उनका मैकेनिक क्या, इन सब के बारे में बात करनी पड़ेगी, तो वही अपना मन यहाँ पूरा कर लेना। तो ये चार सब्जेक्ट हमारे होते हैं इसके अंदर। अब ए के टी यू यूनिवर्सिटी में ये देखा गया है कि एक सब्जेक्ट हमारा एक्स्ट्रा यानी कि ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स वाला यहाँ पे डाला जाता है, और इसको हम universal human value and ethics भी बोल देते हैं। तो इसको मैनेज कर लेना, इसको हम बाद में देखो इस बार हमने बोला ना कुछ नया है, तो ये भी हम आपका ट्राई करेंगे कि एग्जाम से पहले आपका ये सब्जेक्ट भी हम कंप्लीट करा देंगे। कमेंट करके भाई बता देना कि आपको चाहिए होगा कि नहीं। तो ये हमारे चार सब्जेक्ट हैं। अब हम पहले बात करेंगे प्लान्स के बारे में, देन जब इन सब्जेक्ट का इंट्रो देंगे ना, देन उसके बाद आपको ये बताना होगा कि सबसे पहले, क्योंकि इस बार हम अपने सिलेबस को नया कराने वाले हैं, तो सबसे पहले ये जो हमारे चार सब्जेक्ट हैं इनमें से कौन सा सब्जेक्ट आप लोगों को चाहिए, यानी कि किसकी वीडियोज़ वगैरह किसको पढ़ाना हम सबसे पहले शुरू करें, ये आपको कमेंट करके बताना पड़ेगा। अब हम बात करें तो अगर प्रैक्टिकल्स के बारे में बात करें तो ये जो चारों सब्जेक्ट है ना, इन चारों के ही प्रैक्टिकल आपको यहाँ पर बनानी पड़ेगी। जो इसकी प्रैक्टिकल फाइल वगैरह होगी और लैब वगैरह जाओगे आपका प्रैक्टिकल परफॉर्म होंगे, तो इन चारों ही सब्जेक्ट के आपको प्रैक्टिकल करने पड़ेंगे। बाकी सिंपल अगर हम कंपेयर वगैरह करें ना, देखो जो हमारा सेकंड सेमेस्टर था ना उससे तो ये शॉर्ट है, यानी कि सेकंड में थोड़ा बहुत लेंथ हो सकता था, तो यहाँ पे एक दो सब्जेक्ट हमारे छोटे ही आपको लगेंगे और सिंपल है। देखो यार सिंपल बोले जाना, 3rd semester ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा टफ है भाई परेशान हो जाएगा, नहीं भाई बहुत ही सिंपल है। अगर मैं सिंपल बोले सबसे सिंपल हमारा सेमेस्टर इसको बोल सकते हो, इतना कोई भी देने वाला नहीं है, आराम आराम से पढ़ते रहोगे एंड तक हो जाएगा, और ज़्यादा हार्ड भी नहीं है भाई, ईजी है, थोड़ा बहुत समझोगे, बाकी Carewell Pharma आपके साथ है, आप ईजिली इसको कर सकते हो। तो इसमें इतना कंपैरिजन नहीं बनता क्योंकि भाई सेकंड में था, क्योंकि आप लोग नए नए आए थे, आपके नए सब्जेक्ट थे, बनता था थोड़ा बहुत, लेकिन ये आपको इतना टफ वगैरह नहीं लगेगा। अब हम बात करें, देखो हम क्या करने वाले हैं, देखो अभी आपका अगस्त तो निकल गया एक तरह से, तो हम काउंट कर रहे हैं अपने चार महीने, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। अब हम ट्राई करेंगे, वैसे तो आपके एग्जाम अभी खत्म हुए हैं ना, तो आपको तो अच्छा खासा, आपके तो शायद फरवरी या फिर मार्च में जाके एग्जाम होंगे, तो हम मार्जिन रखते हैं कि भाई दिसंबर तक, क्योंकि बहुत यूनिवर्सिटीज हैं जिनका एग्जाम पहले होगा, तो अगर आपका कभी किसी का एग्जाम्पल जल्दी जैसे नवंबर दिसंबर होने वाला है तो आप कमेंट करके बता देना। तो हम क्या करेंगे, हम टारगेट लेते हैं कि दिसंबर या मैक्सिमम जनवरी तक हम आपका सिलेबस कंप्लीट करा देंगे, और यही हम यहाँ पे टारगेट रखेंगे, चार पाँच महीने में आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए। और यहाँ पे हम जो आपको यूनिट वाइज, यानी कि जो Video Lectures आपके लिए रहेंगे वो कंप्लीट यूनिट वाइज रहेंगे, यानी कि पहले अगर किसी को जल्दी हो, यानी कि मान लो अभी किसी का चल रहा है या जल्दी हो, तो हमारा 3rd semester ऑलरेडी cover है, ये भी भाई cover है हमारा ऑलरेडी, ये हम नया कराने वाले हैं जो कुछ अपडेट करके करेंगे, थोड़ा लेंदी देंगे और कुछ नए राइटिंग में नए वाले नोट्स आपको मिलेंगे। तो ये अपडेट करके हम आपको बिल्कुल बेस्ट पढ़ाने वाले हैं। बाकी हमारा पहले से भी अवेलेबल है जो तीन साल चार साल पुराना है, तो काम आपके पूरा आएगा, क्योंकि सिलेबस चेंज नहीं हुआ है तो आपका सारा कुछ सेम रहेगा। तो हम यहाँ पे Video Lectures आपको प्रोवाइड करेंगे यूनिट वाइज, यानी कि Unit 1 से लेके फिफ्थ तक का, और जो pdf हैंड रिटन नोट्स होंगे वो हमारी वेबसाइट Carewell Pharma dot in पर आपको मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे वेबसाइट हमारी थोड़ी डाउन हो जाती, कभी-कभी नहीं चलती, तो अगर ऐसी कोई दिक्कत आएगी तो हम यहाँ पे अपने ऐप पर भी काम कर रहे हैं, तो अगर हमारा ऐप का काम हो जाएगा तो हम वहाँ पर भी आपको जो है ये सब pdf प्रोवाइड कर देंगे, जिससे आपको ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। बाकी हमारा ये जो ओल्ड वाले हैं ना पुराने, वो सारे बने हुए हैं, अगर आप चाहो तो उनको भी चेकआउट कर सकते हो, बिल्कुल वैलिड है, सिंपल है, शॉर्ट है, वो थोड़े से शॉर्ट हैं लेकिन भाई आपके लिए मज़ेदार है, आपको समझो एक्सप्लेनेशन।
एक्सप्लेनेशन मजेदार मिलेगा, जो आपको समझाए ना वो मस्त मिलेगा, ठीक है। कि नया क्या लाने वाले हैं, तो देखो सिंपल हम क्या करते हैं, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे, तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी प्रोवाइड करेंगे, आपको यूनिट वाइज रिवीजन वगैरह टिप्स ट्रैक कुछ होंगे टाइम के टाइम, वो सारा कुछ प्रोवाइड करते रहेंगे। अब इनके pdf Video lecture सारा कुछ प्रोवाइड करेंगे। और इस बार हमने सोचा है कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे हैं ना, उनके सॉल्यूशन भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे, लॉन्ग वाले, शॉर्ट वाले और महा रिविजन टाइप सारा कुछ हम आपको प्रोवाइड करेंगे। और ये जो फंडा होगा ये सब हम आपको ट्राई करेंगे कि ऐप पर प्रोवाइड कर सके, जिससे आपको अलग से सेपरेटली सारा कुछ मिल जाए। तो ट्राई तो है भाई सारा कुछ, अगर ऐप अच्छे से तैयार हो जाता है, बजट वगैरह पूरा बन जाता है अच्छे से, तो आपको प्रॉपर सारा कुछ एक सीक्वेंस वाइज मिलेगा, जिससे आपको सब कुछ आसानी होगी। तो इस बार हम ट्राई कर रहे हैं कि जितना अच्छे से आसानी से आपको ईजिली सारा कुछ प्रोवाइड करवा पाऊँ उतना करेंगे। बाकी पढ़ाई वढ़ाई कैसे करनी है तो भाई इसको थोड़ा आप समझ लेना एक वीडियो में। तो एक वीडियो हमारी how to pass in pharmacy, तो उसमें मैंने आपको बताया होगा फर्स्ट सेमेस्टर के लिए थे, लेकिन वो वैलिड है हमारी कि आपको क्या करना है, जैसे ये केयरवेल के नोट्स है ना, इनको अपने साथ रखना है, लेकिन ऐसा नहीं, देखो मैं सिंपल आपको टिप्स में बता देता हूँ। तो जैसे आपको स्मार्ट वर्क करना है और इफेक्टिव फास्ट रहना है, और जो भी आपका बेस रहेगा, यानी कि कोई टॉपिक समझ रहे हो तो आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, ये आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। अब आपको करना क्या होगा, सिंपल सुनो, बहुत ध्यान से सुनो। आपको जैसे जो Video Lecture है केयरवेल में वो देखने हैं, हम नए वाले प्रोवाइड करेंगे, वो भी पुराने अगर आपको अभी चाहिए तो पुराने आप देख सकते हो, ऑलरेडी सारा कुछ cover है। तो Video Lecture जो प्रोवाइड करते हैं वो आपका जो कॉलेज के लेक्चर्स है ना, उनको भी आपको देखना है। ऐसा नहीं है कॉलेज मिस करोगे भाई, कॉलेज जाना है रेगुलर और कॉलेज के लेक्चर देखना है। अब जब आप दोनों तरफ पढ़ोगे, हमारे ले-, अ, मतलब यूट्यूब पर देखते हो सारी वीडियोज लेक्चर देखे, कॉलेज में देखा, तो रफ नोट्स आपको बनाना बहुत जरूरी है। और जब आप रफ नोट्स बनाते हो देन हम कुछ आपको फेयर नोट्स केयरवेल पे मिल जाते हैं, आपके पास शायद आपने अब तक डाउनलोड करके भी रख लिए होंगे। देन आपको क्या करना है कि जो रफ नोट्स हैं जो केयरवेल ने प्रोवाइड किए वो नोट्स मिलाकर आपको एक फाइनल आउटपुट बनाना है, और ये भाई आपका खुद का होगा। और अगर आप ऐसा बना लेते हो ना भाई, ये मान लो कि ये नोट्स आपके दिमाग में पूरे घुसे होंगे, जब भी आप जाओगे ना एग्जाम में सारा कुछ आपको मिल जाएगा। और मैं अभी से कहता हूँ कि प्लीज़ यार हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि प्रिंट मत कराना भाई, ये सबसे गंदा काम है। अब यहाँ हम आपके लिए बना इतना करके आपको क्या है कि आपको कुछ नहीं हो रहा, आप उसको प्रिंट करा के पढ़ते जा रहे हो। भाई खुद से लिखो, क्योंकि लिखोगे आपके दिमाग में उसेगा, आपको याद रहेगा। तो ये काम भी आपको करना है। और जो भी अपडेट वगैरह आएंगे हमारे Telegram group को आप ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पे सारा कुछ आपको मिल जाता है। तो सिंपल हमारा यही है कि ये कुछ हम आपको प्रोवाइड करेंगे, वीडियोस प्रोवाइड करेंगे, यूनिट वाइज pdf आपको Carewell Pharma वेबसाइट मिल जाएगा, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिवीजन, उनके सॉल्यूशन सारा कुछ हम ट्राई करेंगे इस बार। अगर आपको चाहिए तो भाई कमेंट करके बताओ, हम ट्राई करेंगे ये ऐप पर हम आपको प्रोवाइड करें। बाकी जब भी आपको पढ़ाई करनी है कॉलेज को मिस नहीं करना है, ऐसा नहीं केयरवेल है तो कॉलेज को छोड़ दोगे, कॉलेज भी करना है, वहाँ भी फीस दी है तो अच्छे से करना है, यहाँ फ्री में पढ़ रहे हो कोई बात नहीं, लेकिन अच्छे से देख के सारा कुछ रफ नोट्स बना के देन आप कंपेयर करके सारा कुछ मिला मिलू के पढ़ोगे, आपके लिए बेस्ट रहेगा। अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि भाई कौन कौन से हमारे सब्जेक्ट हैं, हमने देख लिए थे चार। अब इनके इंट्रो थोड़ा थोड़ा बात करते हैं, बाकी हर एक के ऊपर यानी कि सब्जेक्ट के ऊपर जो मेन इंट्रो वीडियो है वो आपकी आएगी और शायद अवेलेबल भी है, तो आप देख लेना।
पहले हम बात करते हैं पीओसी सेकंड के बारे में। तो ये हमारा ये Pharmaceutical Organic Chemistry सेकंड। अब ये जो हमारा पीओसी बनता है इसका एक अपग्रेडेड वर्जन था और हमने उसमें क्या देखा था कि हम इसमें बात करते थे ऑर्गेनिक कंपाउंड या Organic Chemistry के बारे में, यानी कि सिंपल हमारी वो केमिस्ट्री है जिसमें हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में बात करते हैं। और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हमारे वो कंपाउंड्स हैं जो कार्बन से मिलकर बने होते हैं और मोस्टली कार्बन और हाइड्रोजन हमारे साथ में होते हैं, जैसे मीथेन वगैरह ये होते हैं। अब क्या हो रहा था कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है ये हमारे, अ, दो तरह के थे, एक थे एलिफेटिक जो सिंपल थे, एक थे एरोमेटिक, यानी कि जिनमें रेजोनेंस वगैरह है और हमारे हकल रूल को फॉलो करते हैं। तो बेसिकली जो हमारी 3rd semester की पीओसी है ऑर्गेनिक है वो बेसिकली हमारे एरोमेटिक कंपाउंड्स के ऊपर फोकस डालती है और इसमें हमारी 5 यूनिट रहेंगी, हर किसी में 5 ही होती है। यहाँ बात होगी बेंजीन एंड इस डेरिवेटिव के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट हमारा एरोमेटिक कंपाउंड है। फिर फिनॉल हो गए, एरोमेटिक अमीन्स हो गए, एसिड, ये सारे एरोमेटिक्स हैं हमारे, यानी कि ये भी सब हमारे एरोमेटिक होंगे। फिर फैट एंड ऑयल्स के बारे में बात होगी, फिर पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन और साइक्लोएल्केन, इन सब के बारे में बात होगी। डिटेल आपको जब इनके ऊपर सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगी। देन हम बात करेंगे Physical Pharmaceutics के ऊपर। तो यहाँ पे बेसिकली क्या देखो, फार्मास्यूटिक्स में हमने बात की थी अपने डोजेस फॉर्म, ड्रग्स और मटेरियल के बारे में। सेम फंडा यहाँ पे क्या है कि जो हमारे फार्मास्यूटिक्स के प्रोडक्ट हैं, जैसे डोजेस फॉर्म होता है, टैबलेट हो गया, कैप्सूल हो गया, हो गया, उनके प्रॉपर्टीज के बारे में मेनली हम बात करते हैं। और मेनली जो हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज है उनके बारे में यहाँ पे ज़्यादा बात होती है, क्योंकि इसका नाम ही क्या है, Physical Pharmaceutics. अब इसमें मेनली जो भी डोजेस फॉर्म होगा उसका फॉर्मुलेशन कैसे क्या है, डेवलपमेंट कैसे करें, एवेल्यूशन कैसे है, ये सारी बातें होती हैं। अब इसमें बेसिकली हमारी यूनिट देखा जाए तो सॉल्युबिलिटी ऑफ ड्रग हो गया, हमारी पहले ड्रग्स की पूरी सॉल्युबिलिटी एक फिजिकल प्रॉपर्टीज है। फिर स्टेट ऑफ मैटर, ये भी फिजिकल प्रॉपर्टी है कि हमारा जो ड्रग है वो सॉलिड में है, लिक्विड में है कि गैस में है। फिर हमारा सरफेस इंटरफेशियल टेंशन है, फिनोमिना है, इसको लॉन्ग में देखना। फिर कॉम्प्लेक्स प्रोटीन बाइंडिंग हो गया, पीएच बफर एसिडिक, ये हमारी इसकी यूनिट हो जाएंगी 5। देन हम बात करते हैं थर्ड अपने Pharmaceutical Microbiology के बारे में। ये सब्जेक्ट हमारा जो है ना, इसको हम माइक्रो या माइक्रोबायोलॉजी कुछ भी हम बोल देते हैं, पूरा यहाँ नहीं बोलते हैं मोस्टली। तो देखो माइक्रोबायोलॉजी का मतलब सिंपल होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, यानी कि जो हमारे इन्वायरमेंट में या जो भी छोटे छोटे जीव हमारे प्रेजेंट है उनकी स्टडी के बारे में हम बात करते हैं इस Pharmaceutical Microbiology के अंदर। तो जैसे हमारे जितने भी माइक्रोब्स हैं, वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, फंजाई हो गया, इन सब के बारे में हम बात करते हैं इस माइक्रोबायोलॉजी के अंदर में। और बेसिकली ये एक लॉन्ग सब्जेक्ट है क्योंकि इसमें सिलेबस काफ़ी ज़्यादा है। अब क्या क्या बात करते हैं, जैसे हमारा एंटीबायोटिक कैसे बनता है, वैक्सीन कैसे बनेंगे, विटामिन कैसे बनेंगे, एंजाइम्स कैसे बनेंगे। तो ये एंटीबायोटिक, वैक्सीन ये सब हमारे बैक्टीरिया वायरस के बनते हैं। फिर हमारा स्टेनिंग स्टेरिलाइजेशन हो गया, यानी कि कोई भी बैक्टीरिया वायरस की स्टडी करनी है तो हमें उसकी स्टेनिंग करनी पड़ती है, स्टेरिलाइजेशन। जैसे म-, जैसे पैथोलॉजी होती है ना, तो उसमें मलेरिया किसी को हो जाए या डेंगू हो जाए तो हम चेक करते हैं कि भाई मलेरिया डेंगू का वायरस बैक्टीरिया कुछ है कि नहीं है, तो उसको हम इन्हीं टेक्निक की वजह से चेक करते हैं। फिर इवेल्युएट करना, फिर असेप्टिक एरिया होता है, जहाँ भी ड्रग्स के बारे में कहीं स्टडी करते हैं वहाँ कोई बैक्टीरिया ना हो उसको हम असेप्टिक एरिया बोलते हैं। माइक्रोबियल स्पॉइलेज, जो माइक्रोब्स वगैरह की वजह से कुछ खराब हो, या एनिमल सेल कल्चर, यानी कि हम किसी भी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को है इनको हम आगे जनरेट कर रहे हैं। तो बहुत सारी बातें हैं, इसको भी डिटेल्स में बाद में देखेंगे। तो एक हमारा ये सब्जेक्ट हो गया। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है और नॉलेजफुल है, इसमें भी नॉलेज भर भर के है। और सिंपल देखा जाए तो एक फ्यूचरिस्टिक सब्जेक्ट है, यानी कि आपके आगे भी बहुत ज़्यादा काम आएगा, ठीक है। अब लास्ट हमारा आता है Pharmaceutical Engineering, तो इसको हम पी फार्मा इंजीनियरिंग या फिर यूनिट ऑपरेशन नाम से भी जानते हैं, कई जगह आपको ये नाम भी मिल जाएगा। अब देखो ये ना आप जब देखोगे सिलेबस वगैरह तो आपको बहुत लेंथ ही लगेगा और ऐसा लगेगा भाई ये तो बहुत बड़ा है और टफ है, लेकिन एक्चुअल में ये बहुत ही सिंपल सब्जेक्ट है, आपको कुछ नहीं करना। हम इस तरह आपको कराएंगे ना, और करा भी चुके हैं ऑलरेडी में, दोबारा कराएंगे कि बहुत ही सिंपल लगेगा। तो इसमें बेसिकली क्या है, जैसे कोई भी हम दवाई वगैरह बनाते हैं तो उस टाइम पे जो इक्विपमेंट का इस्तेमाल करते हैं, जो मशीनों का इस्तेमाल करते हैं, वो सारे के सारे हम इसके अंदर स्टडी करते हैं। अब वेरियस इक्विपमेंट के बारे में बात करेंगे, कुछ हमारी प्रोसेस होते हैं उनके बारे में बात करेंगे कि कैसे किसी को बना रहे हैं, कैसे क्या कर रहे हैं, टैबलेट को टैबलेट से कैसे बना रहे हैं, टैबलेट बनाने की होती है हमारी मशीन कौन सी होती है, तो इन सब के बारे में हम बात करते हैं। मटेरियल को कैसे हैंडल करना है और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, सारा कुछ आप डिटेल्स में आगे देख लेना। अब इसमें यूनिट हमारी क्या है कि पहले यूनिट में, हर यूनिट में लगभग दो से तीन चैप्टर मिलते हैं। पहले में है flow of fluid, size reduction, size separation, फिर heat transfer, evaporation, distillation, drying, mixing, ये सब हमारे क्या है इसके सब्जेक्ट हो जाएंगे। और जैसे कोरोजन के बारे में बात करते हैं कि यानी कि जो सब्सटेंस जिसके अंदर हम अपने ड्रग रखते हैं कहीं उस पर जंग वगैरह ना लग जाए। तो ये थे हमारे इन सब्जेक्ट के बारे में। बाकी अगर आपको अर्जेंट बेस पे चाहिए तो सिंपल देखो, यहाँ पे सिंपल देख लो, Video Lecture चाहिए आप इस वीडियो में जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे या फिर आप यूट्यूब पर डायरेक्टली सर्च कर लो, Carewell Pharma ओपन करो, प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाओ, 3rd semester आपको मिलेगा, वहां जाके आपके सब्जेक्ट होंगे, उन सब्जेक्ट के वाइज आप वीडियोस को देख सकते हो, या डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। हैंड रिटन नोट्स देखा जाए तो वेबसाइट पर जाओ, Carewell Pharma डॉट इन ये वेबसाइट है, गूगल पे सर्च कर लो डायरेक्टली, ओपन करो हमारा b pharmacy notes ओपन करो, 3rd semester के लिए स्क्रॉल करोगे ऐसे 3rd semester मिल जाएगा, फिर सब्जेक्ट ओपन करो, फिर यूनिट आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। तो आई होप आपको सारा कुछ समझ आ गया होगा। तो अब आपको वीडियो कैसी लगी भाई कमेंट करके बताओ, इस वीडियो को लाइक करो और कौन सा सब्जेक्ट हम सबसे पहले स्टार्ट करें वो भाई कमेंट करके फटाफट आप बता दो। बाकी हम मिलते हैं बहुत जल्द आपको किसी भी नए सब्जेक्ट के साथ में, जो भी आप चूज करोगे। तब then thank you, take care, अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।